जय जोहार, हेलो, जय छत्तीसगढ़ दोस्तों। दोस्तों आज हम बात करेंगे New Education Policy 2024 जो छत्तीसगढ़ का है, यानी कि अतिथि व्याख्याता पॉलिसी 2024 जो कि 5 अप्रैल 2024 को आया। उसके बाद 21 जून से 26 जून तक इसका कोर्ट में जो हुआ उसमें संशोधित होके 10-11 दिन बाद जो पॉलिसी आई है टोटल हमारे सामने, उसमें बहुत सारी त्रुटियां हैं और उन त्रुटियों के बारे में जो मेन है वो हम आपको बताते हैं। सबसे पहली बात तो जो 8 साल, 10 साल, 12 साल से जो प्लेन पीजी वाले वहाँ अतिथि व्याख्याता स्टे ऑर्डर लेके पढ़ा रहे थे, उन लोगों को जो स्टे ऑर्डर है उसको समाप्त करके उनको निकाल दिया गया, उनके जगह पर नई पोस्ट आ रही हैं। और उसके बाद इसमें एक बहुत ही मेन मुद्दा है जो कि 60 टू 65% जो S T, S C, O B C और जो विकलांग लोग हैं, तो S T, S C, O B C और विकलांग लोग को 5% एक्स्ट्रा दिया जाता था, जो कि 2018 से 18 यूजीसी गाइडलाइन में भी था। उसके बाद इसको अभी नई शिक्षा पॉलिसी की जो प्रारूप आया था, जो 5 अप्रैल को आया था, उसमें भी मेंशन किया गया था कंडिका एट, 8.4 समथिंग में। उसके बाद इसको जब हाई कोर्ट बिलासपुर में जब इसका सुनवाई हुआ, वहाँ पर जो पेटिशनर थे उन्होंने भी इसका ऑब्जेक्शन नहीं किया और ये जो S T, S C, O B C या विकलांग को जो 5% मिलता था वो समाप्त कर दिए इन लोगों ने पॉलिसी में। थर्ड, इसमें पहली बार छत्तीसगढ़ के जो मूल निवासी हैं, जिनके पास रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट है, यानी कि निवास प्रमाण पत्र, जो मूल छत्तीसगढ़िया है, उन लोगों को प्राथमिकता दी जाएगी बोलेंगे। इसमें भी बेवकूफ़ बना रहे हैं कॉलेज प्रशासन। कैसे बेवकूफ़ बना रहे हैं मैं वो आपको बताता हूँ, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल लेता हूँ, मान लो मेरा 82.5% है, सेम सब्जेक्ट में अगर अदर, अदर स्टेट का है, ठीक है, मान लो 82.5 उसका भी है, तो उस, उस बेस में हम छत्तीसगढ़ वाले को लेंगे बोले, लेकिन सेम परसेंट सेम सब्जेक्ट में कोई भी अतिथि व्याख्याता होने की प्रायिकता पूरा ज़ीरो है, शून्य है। 99% सेम परसेंट किसी का होगा ही नहीं, अगर जिस सब्जेक्ट में भी वो पढ़ाने जा रहा है। तो ये पता नहीं कहाँ से इलॉजिकल उन लोगों के दिमाग में आया। सेकंड चीज़, ऐसा हो ही नहीं सकता। मान लो अदर स्टेट वाले, जैसे मैथ्स, मैथ्स का मानते हैं, मैथ्स में दो अतिथि व्याख्याताओं ने पोस्ट किया एक जगह पर, ठीक है, एक, एक मान लो बिहार का है, एक छत्तीसगढ़ का है, तो बिहार वाले का परसेंट मान लो 84% है और छत्तीसगढ़ वाले का 82% है। तो उस कंडीशन में जो मूल निवासी है उन्हीं को तो लेना चाहिए, जो छत्तीसगढ़ के मूल निवासी को प्राथमिकता दी जाएगी बोले हैं, तो उस बेस में छत्तीसगढ़ वाले को लेना चाहिए। तो कॉलेज का एक टीचर है जिससे मैं बात किया, वो बोलता है कि हम वो बिहार वाले को लेंगे।
मतलब सोचो उसका भी सेम पीजी है, आपका भी सेम पीजी है, बस उसका दो परसेंट ज़्यादा है तो उसको लेंगे बोल रहे हैं। और साफ साफ मेंशन है New Education Policy में कि छत्तीसगढ़ के मूल निवासी को प्राथमिकता दी जाएगी, ठीक है। तो ये सरासर गलत हो रहा है। जब same level of education equal है, दोनों का इक्विवेलेंट है ना, उसका बिहार वाले का भी और आपका भी, बस उसका परसेंट दो नंबर आपसे ज़्यादा है, चाहे आप कोई सा भी कास्ट से बिलोंग करते हो, कोई छूट नहीं मिल रहा है उसमें, है ना। तो ये सरासर गलत है। सबसे मेन बात है, चाहे अदर स्टेट वाले सेम पीजी वाले का परसेंट कितना भी ज़्यादा हो, लेकिन कॉलेज प्रशासन को जो यहाँ का छत्तीसगढ़ के हैं, उनको जो छत्तीसगढ़ के मूल निवासी है उन्हीं को ही, उन्हीं पीजी वाले को ही लेना पड़ेगा, ठीक है। तो इसमें अगर अगर आप आप लोग कहीं पर भी छत्तीसगढ़ में अपने जगह पोस्ट कर रहे हैं कोई से भी महाविद्यालय में, वहाँ बस आप सेम पीजी वाले हैं ना, और अदर स्टेट के पीजी वाले को अगर वो पोस्ट दे दे रहे हैं आपको छोड़ के, तो आप डेफिनेटली ऑब्जेक्शन उठाइए इसके खिलाफ। आप पूरा लिखित में उनसे मांग, जवाब मांगिए कि आपने ऐसा क्यों किया, है ना, और आगे की कार्रवाई कीजिए जो भी सुनिश्चित हो सके। और रही बात, हाँ, जो आप लोगों ने इतने अतिथि व्याख्याता हैं, मैं डेफिनेटली बोल रहा हूँ, उन्होंने सबने New Education Policy पढ़ा है, जो पहले आया था उसको भी और जो संशोधित होकर आया है उसको भी। तो उसमें आपने डेफिनेटली ये देखा होगा कि एस टी एस सी और विकलांग लोगों को जो पाँच परसेंट एक्स्ट्रा मिलते आ रहा था उसको इस बार समाप्त कर दिया गया है, ठीक है। तो इसके लिए भी आवाज़ उठाना पड़ेगा, हालांकि कोई आवाज़ नहीं उठा रहा, लेकिन आप लोगों को आवाज़ उठाना पड़ेगा क्योंकि ये अन्याय कर रहे हैं लोग। सेकेंड चीज़ आप लोगों को और एक मेंशन करना चाहूँगा, जो माननीय कैबिनेट मंत्री श्री लखनलाल देवांगन जी के पास हम लोगों ने एक आवेदन लेके गया था, गए थे, जो प्लेन पीजी वाले अतिथि व्याख्याता हैं उनकी ओर से, कि पुनः जो लोग 2023-24 सेशन में पढ़ाए हुए हैं अतिथि व्याख्याता, उन लोगों को पुनः बिना किसी विज्ञापन निकाले उन लोगों को उन्हीं महाविद्यालयों में पुनः पदभार ग्रहण कराना, कराने हेतु बाबत ऐसे करके हम लोग कैबिनेट मंत्री लखनलाल देवांगन जी के पास लेके गए थे। तो उन्होंने एक दिन के अंदर, एक दिन के अंदर अपने लेटर पैड से मुख्यमंत्री श्री विष्णुदेव साय जी को वो लेटर प्रेरित मतलब प्रेषित कर दिया है, उनके तक पहुंचा दिया गया है। अब आगे देखते हैं कि इसमें क्या हो सकता है। उन्होंने, मैं ये आप लोगों को ये बगल में देख रहे होगा, उसमें मैं लगा दूंगा। तो जो लखनलाल देवांगन जी हैं उन्होंने हमारी बात को समझा और उन्होंने ये हमको आश्वासन दिया है कि जो 2023-24 सेशन में जो लोग पढ़ाए हुए हैं उन लोगों को पुनः उन्हीं के इस महाविद्यालय में फिर से रखा जाए, ऐसे करके उन्होंने लिखा है। अब देखते हैं इसमें हमारे जो छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री हैं वो क्या फैसला देते हैं और आपको क्या कहना है इस नई पॉलिसी के बारे में कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you so much for watching guys, and do not forget for subscribe and share this video as much as you can. Thank you so much.